हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 13C phone में आप लोग split screen को कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 13C phone है और इस फ़ोन में आप लोगों को split screen मतलब डुअल स्क्रीन को यूज़ करना है, मतलब यहाँ पर आपको दो एप्लीकेशन एक साथ में रन करना है। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट्स का एप्लीकेशन है इसको ऊपर में चलाना है और नीचे आप लोगों को फ़ोटोज़ मतलब गैलरी में आप लोगों को फ़ोटोज़ वगैरह देखना है। तो कैसे आप लोग दो एप्लीकेशन को जो split screen को यूज़ करके आप लोग दो एप्लीकेशन को एक साथ में चला सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है आप लोगों को यहाँ पर पहले वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है जो आप लोग split screen को यूज़ करना चाहते हो। ओपन करने के बाद इसको सीधा कट कर लीजिए, मतलब होम स्क्रीन में आ जाइए। उसके बाद मिनिमाइज़ बटन पे क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पर मिनिमाइज़ में वो, वो एप्लीकेशन चलता हुआ दिखेगा, तो इस पर लॉन्ग प्रेस कीजिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो ये पहला वाला ऑप्शन है split screen का, इस split screen पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद वो एप्लीकेशन ऊपर चला जाएगा और नीचे आपको एक फिर से एप्लीकेशन चूज़ करने का ऑप्शन आएगा। जैसे कि यहाँ पर जो है मैं फ़ोन के एप्लीकेशन को यूज़ करूँगा तो फ़ोन का एप्लीकेशन ये सपोर्ट नहीं करता है, देख सकते हैं, तो फाइल मैनेजर को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं split screen हो गया है, तो फाइल मैनेजर नीचे चल रहा है और यहाँ पर ऊपर मेरा गैलरी भी चल रहा है। दोनों एप्लीकेशन एक साथ में रन हो रहे हैं, देख सकते हैं। और कट करना एकदम ईजी है, सीधा आप लोग होम बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये कट भी हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Redmi 13C phone में split split screen यानी डुअल स्क्रीन को यूज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।